Good afternoon friend, आप मेरा चैनल देख रहे हैं Mohan sir lecture 03। Friend, जो हमने series स्टार्ट की हुई थी youth competition times book की, उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। देखिए आज की इस वीडियो में हम sequence and series का जो क्वेश्चन नंबर 228 से है 250 तक करेंगे। बिल्कुल अच्छे से समझाऊँगा आपको, जैसे जैसे बुक में आपको गिवन है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ये कहता है the value of, ये वैल्यू बतानी है आपने, 5 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर प्लस 7 का square plus up to so on 20 का स्क्वायर। देखिए इस पे एक फॉर्मूला यूज हुआ है। फॉर्मूला क्या होता है, अगर हम एन टर्म का स्क्वायर, अ, सम निकालें तो फॉर्मूला होता है n into n plus one by two. अगर हम समेशन एन स्क्वायर टर्मों का सम निकालें, जैसे क्वेश्चन में गिवन है, ये होता है आपका n into n plus one two n plus one by six. इस क्वेश्चन में ये फॉर्मूला यूज हुआ है। ये फॉर्मूला कब एप्लीकेबल है, ये जब एप्लीकेबल है जब आपकी टर्म 1 से लेके एन टर्म तक हो, ठीक है। बट यहाँ पे एक ट्विस्ट है क्वेश्चन में, क्या यहाँ पे टर्म 5 से स्टार्ट हुई है, 1 से तो स्टार्ट नहीं हुई है। तो सबसे पहले 1 से लेके 20 तक का सम करेंगे और एन की वैल्यू जो ये लास्ट में होती है ना, ये आपकी एन की वैल्यू होती है। तो फॉर्मूले में एन की वैल्यू को 20 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा 20, 20 जमा 1 21, 20 दूनी 40 और 1 41, ठीक है, बटे 6। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका देखो यहाँ पे फाइनल आंसर है, क्या है, 2870 आपका आ जाएगा। उसके बाद हमने क्या निकालना था, हमने तो 5 से निकालना था, ये आपका कहाँ से, ये तो 1 से है, तो ये जो आपका 4 टर्मों का है ना, ये, ये घटा देंगे इसमें से। 4 का स्क्वायर 16 प्लस 3 का स्क्वायर 9 प्लस 2 का स्क्वायर 4 प्लस 1, 16 और 4 20, 9 29 और 1 30 आ गया। यानी कि 5 से स्टार्ट है तो 1 से 4 का इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया, then आपका फाइनल आंसर 2840, यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये फॉर्मूला आप ध्यान से जो है याद कर लीजिएगा। एक फॉर्मूला होता है अगर आपके पास एन क्यूब हो, समेशन एन क्यूब, इसका फॉर्मूला होता है आपका n into n plus one by two का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला और आप ऐड कर लेना, ठीक है। ये एन क्यूब का होता है, ये आपका स्क्वायर का होता है, ये एन टर्मों के सम का फॉर्मूला होता है। ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं।
देखिए नेक्स्ट सम क्या कहता है, नेक्स्ट सम कहता है the value of N, N का वो मान जिसके लिए जो आपको ये गिवन है a raise to power n plus one plus b raise to power n plus one upon a की पावर एन प्लस बी की power n is the harmonic mean of A B. अब आपने फॉर्मूला पता होना चाहिए, अगर आपके पास तीन टर्म है, एक ए है, एक बी है, एक सी है, ठीक है। अगर आपने निकालना है ए एम अर्थमेटिक मीन, ठीक है, तो वो क्या होता है, जब आपको तीन टर्मों का अर्थमेटिक मीन निकालना है तो उसको कैपिटल ए से डिनोट कर दीजिए, ये बीच वाला होता है, ये, ये कैपिटल ए से अर्थमेटिक मीन में इसको कैपिटल ए से लिखते हैं वैसे, ठीक है, तो इसको ए से डिनोट करते हैं। ये होता है आपका ए प्लस सी बटा दो, यानी कि फर्स्ट और लास्ट टर्म का अगर हाफ कर दे तो ये बीच वाली टर्म है, जो बीच वाली टर्म है ना इसको बोलते हैं अर्थमेटिक मीन आपका, ठीक है। अगर बात करें ज्योमेट्रिक मीन की ए बी सी, तो इसमें जो ये बीच वाली टर्म होता है ना इसका square is equal to first और लास्ट की मल्टीप्लाई होती है, ये आपका ज्योमेट्रिक मीन होता है, ये याद रखना, ठीक है। और आपका जो हार्मोनिक मीन होता है, अगर ए एच बी आपकी थ्री टर्म्स है और आपने हार्मोनिक मीन निकालना है तो वो होता है टू ए बी बटे ए जमा बी, ये याद रखना। अब यहाँ पे हार्मोनिक मीन निकालना था, सो सिंपल ऊपर तो दो की जरूरत है, टू की जरूरत है, है ना। तो टू निकालने के लिए अगर मैं देखो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है इसकी जगह मैं माइनस वन पुट कर दूं तो ऊपर ए की पावर जीरो प्लस बी की पावर जीरो अपॉन ए की power minus one plus B की पावर माइनस वन। ए की पावर जीरो क्या होता है, ये तो वन होता है, ये वन हो जाएगा, ये वन, वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू अपॉन ये हो जाएगा one by A plus one by B. जो है यहाँ से आप देखिए ये इस वे से ही कर रखा है, यहाँ से जब आप एलसीएम लेंगे तो नीचे तो ऊपर तो आ जाएगा ए, ए बी और नीचे आ जाएगा ए प्लस बी जब आप इसको सोल्व करेंगे। Then ये आपका हम पहले ही बता चुके हैं, ये आपका अर्थमेटिक मीन होता है, ये आपका ज्योमेट्रिक मीन होता है और ये आपका हार्मोनिक मीन होता है। अगर आपको ये फॉर्मूला पता था then ये कर पाओगे, अदरवाइज नहीं। तो ये फॉर्मूला आप हार्मोनिक मीन का जो है याद रख लीजिएगा और इसके साथ में अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन भी आपको करना पड़ेगा। देखिए नेक्स्ट देखिए, इस समय तो सिर्फ हार्मोनिक मीन की ही रिक्वायरमेंट है। अब ये सम देखिए, इफ बी माइनस सी का स्क्वायर, सी माइनस ए का स्क्वायर, ए माइनस बी का स्क्वायर आर इन ए पी के अंदर है, देन आपने फाइंड आउट करना है one by B minus C, one by C minus A, one by A minus B किसके इक्वल है। सो सिंपल, बहुत सिंपल सम है। देखिए अगर आपको है ना <clears throat> अल्फाबेट में कुछ भी दे दे, जैसे देखो ये ऊपर दे रखा है, और ये किसमें है, एपी में है। एपी में है ना, तो दो फॉर्मूले याद रखिएगा। मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। अगर ए बी सी आपकी तीन टर्म एपी में है, ठीक है, तो पहला तो रिजल्ट ये होता है भाई, तो मैं एक दो तीन ही ले लेता हूं, एक दो तीन, जस्ट समझाने के लिए आपको, ठीक है। अगर मैं ये बीच वाली टर्म का दो गुणा कर दूं, दो गुणा दो, और फर्स्ट और लास्ट टर्म को ऐड कर दूं, एक प्लस तीन, क्या ये बराबर है? बिल्कुल बराबर है, चार बराबर चार, यानी कि two B is equal to A C. एक तो ये रिजल्ट याद रखना है आपने, ए प्लस सी होगा, ठीक है। और दूसरा रिजल्ट याद रखना है, अगर एक दो तीन टर्म आपकी एपी में है तो इन दोनों, ये एक तो ये फॉर्मूला है ना, और एक ये अभी बताऊंगा, इन दोनों फॉर्मूले से मोस्टली आपके सम हो ही जाते हैं इस टाइप के, बट कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी। अगर मैं सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट कर दूं और थर्ड टर्म में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो वन बराबर वन क्या इक्वल बने हैं? बिल्कुल बने हैं। तो मैं लिख दूं अगर यहाँ पे ए बी सी आपके एपी में हैं तो अगर मैं बी माइनस ए करूं और सी माइनस बी करूं तो क्या इक्वल होंगे? बिल्कुल इससे इक्वल होंगे, ये हमने अभी प्रूफ किया है। अगर ये ऊपर वाली टर्म देखिए, ये वाली टर्म जो आपको गिवन है ये एपी में है, then ये देखो इन्होंने क्या, देखो ये था आपका ए माइनस बी का स्क्वायर, बी माइनस सी का स्क्वायर एंड सी माइनस ए का स्क्वायर, ये आपके एपी में है। तो सेकंड में से फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि <clears throat> ये टर्म आगे पीछे लिख दिया है क्या इन्होंने? हाँ, B minus C, C minus A, A minus B, B minus C है यहाँ पे, ये, ये दूसरी टर्म लिखते हैं, यहाँ पे तीन टर्म है आपकी, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। देखिए बिल्कुल इजी है, इसमें आपने थोड़ा थोड़ा बेसिक पता होना चाहिए हर एक सम का, then हो जाते हैं सम, इतने डिफिकल्ट नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पे बी माइनस सी पहले ली है, सी माइनस ए और ए माइनस बी, ये लिए इन्होंने, कुछ भी नहीं करना, सेकंड में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट करना है कि सी माइनस ए का स्क्वायर, ये देख भी सकते हैं आप, सी माइनस ए का square minus B minus C का स्क्वायर, वही second term minus first term equal to third term minus second term, ठीक है। अब ये देखो दो वर्गों का अंतर है, यहाँ पे देखिए ये फॉर्मूला लगा है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, एक बार तो ए में बी जुड़ जाता है, एक बार सब्ट्रैक्ट हो जाता है, ठीक है। तो एक बार तो इन्होंने क्या कही, क्या किया, इनमें ये जोड़ दिया, देखो एक बार तो इसमें से ये घटा दिया, एक बार इसमें ये जोड़ दिया, ठीक है, और ये बराबर ये है, कभी ये दूसरा समझो है ना, which implies ये यहां से लेके यहां तक का तो सम ये है और बाकी का सम ये है। अब देखो और इस, इस इन टर्मों को ये सोल्व कर रखा है इन्होंने, ठीक है। जब ऊपर वाले का सॉल्यूशन करोगे, देखो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये एक सी ये, एक सी ये, तो ये दो C minus A minus B, B minus A, ये तो आपका लेफ्ट साइड हो जाएगा सोल्व करके, ये आपका राइट साइड हो जाएगा। जो ये नीचे है ना, ये, ये ना अपने पास से किया है भाई, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी अपने पास से लिखे हैं। ये टर्म कभी ये सोचो कैलकुलेशन में से आई है, नहीं, कैलकुलेशन में तो बस ये ऊपर वाली टर्म आई है। हमने क्या किया, both side A minus B, B minus C, C minus A से डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पे क्या हुआ, देखो बी माइनस ए से यहाँ पे ए माइनस बी है, ऊपर से माइनस कॉमन ले लो तो ये बी माइनस ए हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ से भी माइनस कॉमन ले लो तो ये बी माइनस सी हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा। Then आपके पास यहाँ पे क्या बच जाएगा, आपके पास बच जाएगा ये इन्होंने है ना यहाँ पे कैलकुलेशन थोड़ी सी कम कर रखी है, मैं आगे सोल्व कर देता हूँ, two C minus A minus B, ठीक है। नीचे क्या बच गया आपका, B minus C and C minus A is equal to right side क्या बचा है, two A minus B minus C upon A minus B and C minus A. अब आप ध्यान से देखना, ये क्वेश्चन है ना, कभी आप ये अकड़ के खड़े हो जाओगे भाई मैं ना इसको यहाँ से ही सोल्व करूंगा, इसको लेफ्ट राइट से करो। इन्होंने क्या, क्या दे रखा था इन्होंने, देखो अब क्वेश्चन को समझना आप ध्यान से। इन्होंने क्या बोला था, इन्होंने बोला था भाई ये टर्म अगर आपकी एपी में है तो ये बताओ ये टर्म किस में है। हम पहले भी बता चुके हैं, अगर ये टर्म आपकी देखो एचपी में चेक करनी है, जीपी में और एपी में। पहले तो हम एपी में चेक कर लेते हैं क्योंकि इजी सा प्रोसेस है। अगर ये टर्म एपी में है तो अगर मैं सेकंड टर्म में से फर्स्ट को सब्ट्रैक्ट करूं और थर्ड में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट करूं तो इक्वल आएंगे वो। चलो करके देखते हैं क्या यही आती है कैलकुलेशन जो हमने की है। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं, ये कौन सी टर्म है देखिए, ये सेकंड टर्म है इसकी। सेकंड टर्म में से अगर मैं फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट करूं तो करके देख लीजिएगा यही बनेगा। अगर मैं थर्ड टर्म में से, थर्ड टर्म में से मैं ये जो सेकंड टर्म है इसको सब्ट्रैक्ट करूं तो आपका यही बनेगा। और ये सारे का सारा प्रोसीजर किस में होता है, ये सारे का सारा प्रोसीजर होता है एपी में, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सा सम था, ज्यादा सोचने की कोई जरूरत नहीं थी सम के अंदर, ठीक है। बस आपने थोड़ा टेक्निकल और कैलकुलेशन का यूज करना था, मैं आपको समझा रहा हूं, अदरवाइज सम बिल्कुल इजी था अगर आप सेल्फ करोगे तो, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट सम भी है टीजीटी 2021 में, पीजीटी 2013 में। हालांकि पीजीटी में तो अब बहुत अच्छे लेवल के सम आते हैं। अब ये देखो ये सीरीज है, इसको पहचानना आना चाहिए। देखो मैं करके दिखाता हूँ, दो बटा एक है ना, प्लस तीन बटा दो प्लस, देखो दो है ऊपर तीन है, फिर चार बटा चार लिख सकता हूँ क्योंकि एक होता है, और यहाँ पे पांच बटा आठ है ना, और आगे ये चल रही है इन्फिनिटी तक। अब आप देखो समझना ध्यान से, ऊपर तो दो में एक जोड़ा तीन, तीन में एक जोड़ा चार, चार में एक जोड़ा पांच, ऊपर तो क्या बन गई अपनी एपी, और नीचे आपकी देखो एक दो, दो बटा एक करोगे दो आएगा, चार बटा दो करोगे दो आएगा, आठ बटा दो करोगे दो आएगा, नीचे जीपी है, यानी कि ऊपर तो एपी है और नीचे आपकी जीपी है। तो याद रखना इस टाइप की सीरीज को आप ए जी पी सीरीज बोलते हैं, ठीक है, A P G P series, A G P series, ठीक है। सॉरी, अब देखिए क्या करना है आपने, ये इसको मैंने कंप्लीट कर लिया। इस टाइप के सम को एजीपी सीरीज जिसके जो टाइप होती है, इस टाइप के सम को करने के लिए आपका एक फिक्सा जो है तरीका होता है। क्या होता है, पहले तो ये सीरीज लिख लीजिए, हमने सीरीज लिख ली, ठीक है, देखो ये वाली। इसके बाद क्या करना है, जो आपका कॉमन रेशियो है, भाई ये बात ध्यान रखना, जो आपका कॉमन रेशियो बोल रहा हूं, जो आपकी जीपी थी वन टू फोर एट, इसमें कॉमन रेशियो कैसे निकलते हैं, second term by first term, अब third term by second term, ठीक है। ये क्या आया है, टू आया है, ठीक है, टू। तो अगर ये नीचे है तो नीचे लेना है, ये टू नीचे तो वन बाई टू ले लेना है आपने। अगर ये जीपी ऊपर बने तो खाली टू लेना था, ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। जो आपकी कॉमन रेशियो आई है ना, जो आर आई है, जीपी एपी की नहीं, मैं जीपी की बात कर रहा हूं, जीपी की आर आई है, उसको आपने एस से, जो एस है आपका उसको गुणा कर देनी है वन बाई टू से, ठीक है। इसको भी वन बाई टू से करोगे तो ये two by two, three by four, four by, ये तो आपका हालांकि वन हो जाएगा, ठीक है, ये थ्री बाई फोर। और एक बात याद रखना, देखो नीचे क्या है, यहाँ पे तो टू बाई टू है, तो याद रखना नीचे अगर टू है तो इसके नीचे लिखना है आपने, फोर है तो फोर वाले के नीचे लिखना है, घटा देना है। घटाना का मतलब क्या है, जो पहली इक्वेशन ये थी ना, एस में से घटा देना है वन बाई टू एस, ठीक है, यानी कि लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड से घटा देना है, राइट साइड को राइट साइड से घटा देना है। बट लिखने का एक स्टैंडर्ड है, मैं स्टैंडर्ड लिख देता हूं आपको कैसे लिखना है। जे-, देखो समझना, दो बटा एक जो एस की वैल्यू है आपकी, दो बटा एक है, तीन बटा दो है, प्लस आगे चार बटा चार है, प्लस, इसमें यही बात बस नोट करने की होती है। ये तो एस था और ये एस बाई टू था, ठीक है, और अब घटाना था एस में से एस बाई टू, तो लिखने का स्टैंडर्ड देखो, ये टू बाई टू है ना, तो टू बाई टू यहाँ लिखना है, नीचे देखना आपने, देखो टू इसके नीचे इसके नीचे, जो यहाँ पे है ना ये जीरो लिख देना आप, ठीक है। और यहाँ पे फोर है ना नीचे, तो थ्री बाई फोर। अब देखो जब s में से s by two left side घटाओगे तो ये तो s by two बचेगा, राइट साइड दो बटा एक में से जीरो गया, ये तो खाली दो बच जाएगा आपका। तीन बटा दो में से दो बटा दो गया, यानी कि डेढ़ में से एक गया, आधा बच जाएगा, ऐसे ये बचता चला जाएगा, ठीक है। अब आप इसको तो अलग रहने दो, इसको दो को, और आप इस पे नजर डालो, देखो इस पे ये एक जीपी सीरीज बनी है इनफाइनाइट सम की, ठीक है, और जिसका आर है ना less than one by two है। अगर आपको आर निकालना नहीं आता तो बिल्कुल सिंपल सा प्रोसीजर होता है, सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड कर दो, तो ये टू बाई वन कैंसिल होके कितना हो जाएगा, one by two, R one by two. और इनफाइनाइट सीरीज का सम का ये फॉर्मूला होता है, याद रखना, A by one minus R. A क्या था one by two, one minus R क्या था one by two, one by two आधे में से आधा गई तो वन ही बच जाएगा पूरा, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। एस बाई टू तो ऑलरेडी था थ्री, तो एस का मान ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया सिक्स हो जाएगा, सो सिंपल, ठीक है। तो आपका फाइनल आंसर यहाँ से सिक्स आ जाएगा। I think so friend ये सम भी आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ये एजीपी की सीरीज है, इस सम को ट्राई कर लीजिए। इस टाइप के सम आप अगर क्वेश्चन पेपर में आते हैं then बिल्कुल इजी वे से उसको जो है आप अटेम्प्ट कर पाओगे। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम क्या कहता है, if the nth term of the progression, अब इज, अब आपको ये प्रोग्रेशन पहचानना है, क्या ये एपी है, जीपी है, ये क्या है। सबसे पहले देखिए, अगर मैं under root five by five करूं तो आंसर आएगा one by root five. Second term को अगर मैं फर्स्ट टर्म से डिवाइड करूं, अगर मैं वन को रूट फाइव से डिवाइड करूं वन बाई फाइव, तो ये बराबर है, यानी कि कॉमन रेशियो बराबर है, तो ये जीपी सीरीज है, ठीक है। एनथ टर्म क्या होती है जीपी सीरीज की, याद रखना ये फॉर्मूला होता है एनथ टर्म का A R raise to power N minus one. अगर आपने एनथ टर्म निकालनी है किसी जीपी की तो A R N minus one. अगर एस एन निकालना है जीपी का तो formula A R N minus one by R minus one, जब आर ग्रेटर देन वन होता है। अगर, अगर आर लेस देन वन होता है तो वन आगे आ जाता है, R raise to power N पीछे आ जाता है। बस फॉर्मूले में फर्क इतना ही है, बाकी फॉर्मूला यही होता है, ठीक है। एनथ टर्म किसी जीपी की ये दे दी, सो सिंपल, ठीक है। और इन्होंने फर्स्ट टर्म तो पता ही है आपको क्या है, फर्स्ट टर्म पता है पांच है और आर पता है वन बाई रूट फाइव है, तो वैल्यूज रख दीजिए आप यहाँ पे, ए की वैल्यू रख दी और आर की वैल्यू रख दी।
आपको पता है ये फाइव मल्टीप्लाई में नीचे जाके पावर वन हो जाएगी, तो ये हो जाएगी पांच की पावर एक बटा दो, पांच की पावर एक। तो बेस सेम है तो एड पावर जो है ऐड हो जाएंगी, ठीक है। ऊपर क्या है, पावर एन माइनस वन है। देखो ये तो पावर एन माइनस वन है बाई टू और माइनस वन, क्यों आया n minus one by two? ये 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 समझ में आया ये कैसे आया है? चलो मैं बताता हूं साफ साफ आपको। ये आपके पास क्या था, five into one by five की power one by two raise to power n minus one, ठीक है। आप इसको लिख सकते हैं one by five raise to power, ये एन माइनस वन है ना, n minus one by two, और जो ये पांच ऊपर गुणा में था ना, नीचे आके माइनस में हो जाएगा। बेस सेम है, पावर ऐड होंगी तो माइनस वन ये हो जाएगा यहाँ पे ये। और तेरह सौ पच्चीस को आप five raise to power five लिख सकते हैं, ठीक है, नो डाउट। अब इसके बाद देखिए बेस सेम है तो पावर इक्वल हो जाएंगी, यानी कि n minus three by two is equal to five, the value of n is equal to thirteen. तो बिल्कुल सिंपल सा सम था ये आपका, हालांकि कैलकुलेशन वर्क आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा, बट इसको हम ज़्यादा डिफिकल्ट समों की जो है कैटेगरी में नहीं रखेंगे। बिल्कुल इजी सा सम था, एनथ टर्म गिवन थी आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम क्या कहता है, ये कहता है the sum of n term of GP is S, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ पी, देखिए किसी जीपी के एन टर्म का सम तो एस दे दिया, प्रोडक्ट उन जो वो टर्म है उनका प्रोडक्ट आपको पी दे दिया, and sum of reciprocal of the term is R, then P square की वैल्यू निकालनी है आपने। सो सिंपल, देखिए मैं इसको ये देख लीजिए आप, ये बुक के अकॉर्डिंग कैसे कर रखा है इन्होंने, आप देख भी लीजिए, ठीक है। ये इन्होंने क्या बोला है, सम तो एस है, प्रोडक्ट पी है और उनके रेसिप्रोकल का सम आर है, ठीक है। जब नंबर ऑफ टर्म एन है तो आपने पी स्क्वायर की वैल्यू यहां तक फाइंड आउट करनी है, क्या होगी। देखो बिल्कुल सिंपल सा है, मैं इस सम को ऐसे नहीं करूंगा, दूसरी वे से करूंगा। कैसे, मैं तीन टर्म ले लेता हूं, एन का तो मान तीन ले, तीन ले लेते हैं, है ना, और तीन टर्म ले लेते हैं एपी के अंदर, एक दो और तीन, ये एपी के अंदर है, है ना, ये एपी है या जीपी है, जीपी के अंदर है, तो जीपी की ले लेते हैं, कोई बात नहीं, ये जीपी की ले लेते हैं, जीपी के अंदर है ना सम।
क्या ले लेते हैं, एक, दो और चार, ठीक है, जीपी के तीन टर्म ले लेते हैं। अगर बात करूं सम की तीन टर्म हो गए तो चार दो छह और एक सात, ठीक है। अगर बात करूं प्रोडक्ट की तो चार दूनी आठ एकम आठ। अगर बात करूं रेसिप्रोकल के सम की, देखो क्या लिख रखा है, sum of reciprocal of N term, N की जगह हमने तीन ही टर्म ली है। अगर बात करूं रेसिप्रोकल की, one by one plus one by two plus one by four, तो फोर तो एलसीएम आ जाएगा, four plus two plus one है ना, दो दूना चार, चार दो छह सात बटा चार, यानी कि वो आर है सात बटा चार। अगर मैं पी स्क्वेयर की बात करूं तो चौसठ आना चाहिए आपका आंसर, ठीक है। अब ये जो आपकी वैल्यू आई है ना, एस की सात, पी की आठ, आर की सात बटा चार, ठीक है, ये वैल्यू आप ऑप्शन में रख के देख लीजिए। ऑप्शन क्या क्या है, मैं सीधा ही जो ऑप्शन बी है इसमें रख लेता हूं क्योंकि मेरे को आंसर पता है क्या है, बाकी आप रख के देख लीजिएगा। हालांकि इसमें ऑप्शन में एक मतलब आपको हिंट दे रखा है, S by R, S by R दिख रहा है सभी में, तो एस बाई आर तो निकालना ही है। एस बाई आर निकाल लीजिए पहले तो। एस कितना अपना सात बटे आर सात बटा चार, ठीक है, तो ये सात गुणा चार बटा सात हो जाएगा, सात से सात तो चार आ जाएगा। ये आपका क्या आ गया, ये आपका क्या आ गया भाई, ये आपका एस बाई आर आ गया, एस बाई आर। अगर इसकी पावर में एन, एन कितना है आपका तीन कर दूं, चार चौके सोलह चौके चौसठ, तो बन गया, क्योंकि पी स्क्वायर की वैल्यू भी चौसठ है। और जो ऑप्शन में हमने S by R raise to power N, N की जगह हमने कितनी टर्म ली थी, तीन करके देखा तो ऑप्शन सेटिस्फाई कर गया। तो देख लीजिए आप ऐसे भी कर सकते हैं, ये गलत नहीं है, ये भी ठीक है, ये सब देख लीजिए। सम ऑफ एन टर्मों का सम, अ, जो है क्या होता है, ये होता है, कब होता है, जब R is greater than one is greater than R, ठीक है। और प्रोडक्ट करोगे तो ये हो जाएगी भाई, एन टर्मों की प्रोडक्ट करोगे जीपी के अंदर, और रेसिप्रोकल का सम करोगे तो आपका ये हो जाएगा। According to condition S by R निकाला पहले तो ये आ गया, फिर उसके बाद पावर एन कर दी, इन्होंने भी ऐसे ही किया, हमने क्या किया जनरल टर्म मान के कर दिया। ये जनरल करोगे तो थोड़ा डिफिकल्ट पड़ता है, एक दो तीन चार रख के करोगे तो भाई वो थोड़ा इजी पड़ेगा। आगे बढ़िए, चलिए दो सौ चौंतीस सम क्या कहते हैं, यह कहता है कि S N is equal to N B plus one by two N into N minus one into C, where S N denote the sum of first N term of an A P, Then common से सिंपल, पहले तो एस वन देखिए, अगर एपी की बात, मैं एक कॉमन सा एग्जांपल देता हूं पहले तो एक दो तीन, मैं तीन टर्म ले लेता हूं किसके अंदर, एपी के अंदर। अगर मैं एस वन की बात करूं तो ये first sum of one term होती है जो कि ए के बराबर होती है। अगर मैं बात करूं एस टू की, वो क्या होता है सम ऑफ टू टर्म, यानी कि दो प्लस एक तीन। अगर मैं एस टू में से एस वन घटा दूं, याद रखिएगा, अगर मैं एस टू में से एस वन घटा दूं तो आपका ए टू आता है, यानी कि ए टू आपका क्या आएगा, S two minus S one. और ए तो आपको गिवन ही है फर्स्ट टर्म, ये ए वन होती है फर्स्ट टर्म, ठीक है, ये फर्स्ट टर्म तो एस वन और ए वन बराबर ही होता है। ऐसे ही ए टू निकाल लूँ S two minus S one, और आपको पता ही है जब डिफरेंस निकालेंगे A two minus A one, वो डिफरेंस आता है। चलिए पहले तो एस वन निकाल लेते हैं। यहां पे एन है ना, वहां पे वन रख दिया तो ये हो जाएगा one into B, one into B plus ये आपका वन में से वन गए तो जीरो बन जाएगा, जीरो, यानी कि एस वन यानी कि बी यानी कि ए वन, फर्स्ट टर्म मिल गई आपने। अब आपने सेकंड टर्म निकालनी है A two, A two term क्या होगी, S two minus S one, यानी कि सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को घटाना है। Sum of two term minus sum of एक टर्म, एक टर्म तो वही एस वन है, एस टू निकालिए आप यहां से, ये हो जाएगा two B plus one by two into two into two minus one into C, तो ये हो जाएगा आपका एस टू हो जाएगा आपका टू बी प्लस सी, ठीक है। ए टू निकालिए यहां से, S two minus S one, यानी कि S two minus S one करेंगे तो बी प्लस सी, यानी कि फर्स्ट टर्म तो थी आपकी बी और सेकंड टर्म आपकी क्या आ गई बी प्लस सी। और आपको बिल्कुल अच्छे से पता है अगर मैं सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म निकाल दूं तो डी आ जाएगा, माइनस बी कर दूंगा तो यहां से आपका जो है सी फाइनल आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका यहां से जो है करेक्ट आंसर होगा। ये भी सम आपका हालांकि यूपी पीएससी लेक्चरर में पूछा गया है, इजी समों की जो है कैटेगरी में इसको रखेंगे। चलिए नेक्स्ट सम देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट सम कहता है how many number of identical, identical क्या होती है, एक जैसी टर्म होती है, जैसे इसमें टू है, फाइव, एट, इलेवन, है ना, ऐसे ही चलती गई, लास्ट में सिक्सटी टर्म्स हो गई आपकी, ठीक है। और ऐसे ही आपके यहाँ पे थ्री, फाइव, सेवन, है ना, तीन और दो, पाँच और दो सात और दो नौ और दो ग्यारह, है ना, ऐसे ही चलती जा रही है। ये टर्म कितनी है, पचास है, ठीक है। आइडेंटिकल टर्म कौन सी हो, जो दोनों में एक जैसी हो। देखो ये पांच आइडेंटिकल, ये ग्यारह, ऐसे ही, ठीक है।
यानी कि पहली टर्म तो पाँच, फिर ग्यारह, फिर लास्ट में ऐसे चलते चलते पता नहीं लास्ट टर्म क्या होगी, है ना। तो लास्ट टर्म निकालते हैं, पहले तो फर्स्ट सीरीज की लास्ट टर्म निकाल लेते हैं, फिर सेकंड सीरीज की लास्ट टर्म निकाल लेते हैं। और आपने क्या निकालना है, नंबर ऑफ टर्म निकालनी है। पहली तो पाँच है जो दोनों में आइडेंटिकल है, फिर ग्यारह है, लास्ट वाली टर्म कौन सी होगी, फिर नंबर ऑफ टर्म निकाल लेंगे, बिल्कुल इजी सा है। अगर मैं इस टर्म की निकालूं तो देखो साठ है, पहली सीरीज में साठ टर्म है, दूसरी में पचास है, तो आप कम वाली निकालिए, पचास वाली। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ टर्म पचास है तो आपका ए एन यानी कि जनरल टर्म का फॉर्मूला हो जाएगा A plus N minus one into D. A क्या है आपका, थ्री प्लस पचास टर्म है, पचास में से एक गया उनचास, इंटू डी कितना है, तीन और दो पाँच, दो, ठीक है। तो नौ दूनी अठारह, चार दूनी आठ और एक नौ, अठानवे, एक सौ एक, यानी कि लास्ट टर्म है आपकी यहाँ पे वन जीरो वन। अब ये बात है कि जो ये ऊपर वाली सीरीज है क्या उसमें एक सौ एक आता है भाई, ये भी तो कंफर्म करना पड़ेगा, क्या एक सौ एक इसका मेंबर है? अगर नहीं हुआ तो फिर, फिर इसे लास्ट टर्म लेनी पड़ेगी। तो ये पहले यही चेक करते हैं क्या एक सौ एक ऊपर वाली सीरीज का मेंबर है, अगर है तो ये कौन सा मेंबर है, चलो निकालते हैं। लास्ट टर्म की वैल्यू एक सौ एक है, अगर पॉइंट में नहीं हुआ तो ये मेंबर है two plus N minus one, D कितना है, देखो पांच में से दो गया तीन, ठीक है, एक सौ एक में से दो गया आपका नाइन्टी नाइन बाई थ्री, तीन तियानो तीन तियानो प्लस एक, यानी कि थर्टी फिफ्थ टर्म जो होगी इस सीरीज की वो एक सौ एक होगी। यहाँ से कंफर्म हो गया कि ये ऊपर वाली सीरीज का एक सौ एक भी मेंबर होगा। अब यहाँ से नंबर ऑफ टर्म निकाल दो, बिल्कुल सिंपल सा। नंबर ऑफ टर्म कैसे निकालेंगे, यानी कि एन की वैल्यू निकालनी है, लास्ट टर्म की वैल्यू गिवन है आपको, A plus N minus one into D, D कितना है छः, छः और पाँच ग्यारह, ठीक है। तो एक सौ एक में से पाँच गया तो नाइन्टी सिक्स आ जाएगा ना, अपॉन कितना six is equal to N minus one, छः पे काट दीजिए इसको, छः कम छः छिक छिक छत्तीस और प्लस एक, सोलह प्लस एक कितना हो जाएगा सत्रह, यानी कि नंबर ऑफ टर्म जो आइडेंटिकल हैं वो कितनी हो जाएंगी, सेवनटीन हो जाएंगी। ऑप्शन बी आपका यहां से जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस सब में है ना काफी सारे स्टेप इन्होंने खा रखे हैं भाई, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ये सम कर रखा है भाई यहाँ पे, और ये आपको ये देखो, ये इसका सॉल्यूशन गिवन है। जहाँ पे भी ऐसी टाइप के सम है ना, वहाँ पे ट्रिक लगता है। तो कैसे देखिए, कुछ भी मान लीजिए general A B C R A P, तो ए पी को मान लीजिए एक दो तीन, ये आपका ए, ये आपका बी, ये आपका सी, ठीक है। और X Y Z G P है, एक्स वाई जेड, तो इसको मान लीजिए एक दो और चार, देख लीजिए नीचे ये जीपी है आपकी, ये वाला जीपी है, ये वाला एपी है, देख लीजिए आप, ये एपी है और ये आपका जीपी है। अब कंडीशन में रख दीजिए, ये अपना फाइंड आउट करना है। एक्स क्या है वन, वन की पावर बी माइनस ए कुछ भी कर लो, ये तो वन होता, करने की जरूरत ही नहीं। इंटू वाई क्या है दो, दो की पावर क्या करनी है आपने सी माइनस ए, सी यानी कि तीन माइनस एक, तो ये दो हो जाएगा। और जेड क्या है आपका चार, चार की पावर कितनी करनी है ए माइनस बी, यानी कि एक में से तीन गया माइनस दो, ए माइनस बी सॉरी एक में से दो गया माइनस एक, ठीक है। तो ये तो आपका वन ही हो जाएगा, क्योंकि वन की पावर कुछ भी वन ही होता है। ये दो दूना चार, ये चार की पावर माइनस वन, नीचे आके प्लस, ये कैंसिल होके वन, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। या तो आप जर्नल मान के कर लीजिए ऐसे, या फिर ये कैलकुलेशन कर लीजिए भाई। ये भी सिंपल है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है मेरे हिसाब से, तो आपने टर्म ही मान लेनी चाहिए। अगर एपी है तो एक दो तीन, अगर जीपी है आपकी तो एक दो चार। तो ये रख के देख लीजिए कंडीशन में, कौन सी कंडीशन वेरीफाई कर जाए वही आपका जो है आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ये तो सिंपल सा ही सम था, ये फिर एजीपी वाली काम आ गया आपका। देखिए ये आप सेल्फ करेंगे, देखिए कैसे। तो एक इंटू एक्स की पावर जीरो प्लस चार into x plus seven into x square, ये फंडा है। ये एक्स की पावर जीरो वन ही होता है वैसे, ये वन ही लिख लीजिए, कभी आप कंफ्यूज हो जाओ यहाँ पे, ठीक है। ये वन लिख लिया। अब देखो यहाँ तो one plus three four plus three seven, ये तो ऊपर तो देखो ये ये तो आपकी एपी है। अगर x को मैं एक से डिवाइड करूँ तो x, अगर एक्स स्क्वायर को मैं x से डिवाइड करूँ तो फिर x, मतलब ये x वाली आपकी जीपी है, ये तो आपकी एपी है, ये आपकी जीपी है, तो series एजीपी है। एजीपी है तो पहले तो series लिखेंगे, सो सिंपल, देखिए ये series लिखिए। अब इसका कॉमन रेशियो देखेंगे, कॉमन रेशियो क्या है एक्स, series को क्योंकि ऊपर था तो ऊपर ही एक्स से गुणा कर दी, एक्स से गुणा करी। अब देखो एक्स इसके साथ है तो इसके नीचे एक लिखेंगे, एक को अलग लिखेंगे भाई। देखो चार में से x गया तीन एक्स, ऐसे ही सात में से x, एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर लिखना है, x के नीचे x लिखना है, एक को सिंगल छोड़ देना है, कभी एक के नीचे x लिख दो। देखो ये जो गलती कर रखी है इन्होंने, ऐसे तो फिर गलत हो जाएगा। इन, इन इनका लिखने का तरीका क्या है, ये x तो इसके नीचे लिखा है, ये इसके नीचे लिखा है, ये इसके नीचे, ऐसे ही टर्म है। जो ये है ना, इसके नीचे इन्होंने जीरो लिख के प्लस कर रखा है, तो वन प्लस जीरो जब आप सेप्ट्रैक्ट करेंगे या वन माइनस जीरो करेंगे तो ये हो जाएगा वन ही हो जाएगा। और एस में से एक्स एस निकालेंगे, एस कॉमन ले लेंगे तो वन माइनस एक्स बच जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ये वन माइनस एक्स ये सीरीज। अब आप देख सकते हो यहाँ से अगर मैं तीन कॉमन ले लूँ तो ये जीपी सीरीज है। जीपी सीरीज की एन टर्मों का फॉर्मूला क्या होता है, ये आप कंफ्यूज होंगे यहाँ पे। देखो मैं इसको सोल्व करता हूँ कैसे। यहाँ पे है ना फिलहाल वन माइनस एक्स को आप यहीं पे ही रखिए, ये अभी छोड़ दीजिए यहाँ पे, ठीक है। जीपी में क्या होता है, A by one minus R क्या है, एक्स ही तो है, तो ये x by one minus x three already है, और जो ये मल्टीप्लाई में थे ना ये अब डिवाइड में आ गया। देखो यहाँ पे ये डिवाइड में आ गया, ये जो आपका वन माइनस एक्स ऑलरेडी था और एक ये ऊपर से आया तो ये स्क्वायर बन गया। कभी ये सोचो कि भाई फॉर्मूले में ही बना है, नहीं। अब यहां से आपने एलसीएम लिया इसका, ठीक है, ये आपको जो है sum thirty five by thirty six ये आपको गिवन है ये यहाँ पे, अगर ये गिवन नहीं होता तो फिर सम आपका जो है सोल्व नहीं होना था ये, ठीक है। तो यहाँ से आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, तो ये दो रूट आप निकाल लीजिए, तो एक तो आ जाएगा उन्नीस बटे सात, एक आ जाएगा एक बटा पांच। अब देख लीजिए आंसर कौन सा, ये एक बटा पांच ही मैच करता है। I think so friend ये सम बिल्कुल अच्छे से आ गया होगा एजीपी का। इस टाइप का सम तो हम आपको पहले भी एक जो है करा चुके हैं, ठीक है। बस ये ऊपर नीचे वाला काम जो है ध्यान रखना। ये तो सीधा ही फॉर्मूला हो गया, पहले ही सब में बताया था formula n into n plus one two n plus one by six, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका जो है यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। भाई पूछ लिए जाते हैं कई बार डायरेक्ट फॉर्मूले भी, इसमें आप ज़्यादा अपना दिमाग मतलब ये मत करना कि भाई मतलब करना है वहाँ इंटेलिजेंसी मत दिखाने लग जाना, ये तो डायरेक्ट ही याद कर, कर लो, अदरवाइज प्रूफ करने तो फिर दिक्कत होती है। ये क्या कहता है भाई, let x one x two x n be an observation such that, ये आप याद रखना भाई। देखो यहाँ स्क्वायर है, यहाँ खाली अस्सी है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है अगर एक्स वन करूं, वन का स्क्वायर है ना, आई है ये, I one two लेके एन टर्म तक गई है, यहाँ पे भी आई की वैल्यू वन से लेके एन टर्म तक गई है, तो एक्स वन का स्क्वायर जमा एक्स टू का स्क्वायर जमा एक्स थ्री का square plus up to so on plus x n का स्क्वायर इज इक्वल टू, ये आपको चार सौ गिवन है, और आपको x one plus x two plus x three plus up to so on plus x n given है कितना, एट्टी। भाई सिंपल सा है, इसमें एक फॉर्मूला याद रख लेना। अगर मैं एक्स वन का स्क्वायर करूं जमा एक्स टू का स्क्वायर करूं जमा अप टू सो ऑन जमा एक्स एन का स्क्वायर करूं और नंबर ऑफ टर्म से इसको डिवाइड कर दूं, ये ग्रेटर देन इक्वल टू होता है, ये किसके इक्वल टू और ग्रेटर देन होता है, ये इसके इक्वल टू ग्रेटर देन है, X one plus X two plus X three plus up to so on plus X N, ठीक है। अब आप बोलोगे कि इसके इक्वल तो हो ही नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे तो टर्म है, सॉरी स्क्वायर है और यहाँ पे सिंगल वन वन पावर है। तो डियर फ्रेंड यहाँ पे पूरे के स्क्वायर के इक्वल होता है ये, याद रखना ये थ्योरम है आपकी। अब क्या करना है आपने, ये स्क्वायर का परली साइड जाके स्क्वायर रूट बन जाएगा और इसकी वैल्यू आपको गिवन है 400 और ये एन आपका लिखा था क्योंकि total number of term n है, ग्रेटर देन इक्वल टू इसका 80 बटे एन। तो सो सिंपल भाई, देखो ये इसका सॉल्यूशन नहीं है, हालाँकि ये दूसरे वाले सम का सॉल्यूशन है। 400 का रूट कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा, एन की power one by two is equal to अस्सी बटा एन। ये इक्वेलिटी है भाई, इक्वेलिटी है तो आप इसको ऐसे काट मत देना, ठीक है, दिक्कत हो जाएगी। ये तो बीस चौके अस्सी चार आ गया आपका, ठीक है। अब एन की ऐसी क्या वैल्यू रखें, एन की ऐसी क्या वैल्यू रखें जो इसको सेटिस्फाई कर जाए। अब ऑप्शन से जो है 16 पकड़ लीजिए, अगर मैं 16 की पावर वन बाय टू करूं greater than equal to four by sixteen. अब देखिए 16 की पावर वन बाय टू मतलब 16 का अंडर रूट, तो ये तो हो जाएगा one by four greater than equal to one by four. ये सेटिस्फाई कर गया क्योंकि इक्वल टू तो है। तो यहाँ पे इसका जो है ये ऑप्शन शायद वहां पे मिस्टेक हो गया टाइप करते टाइम इसको, तो आपकी एन की पॉसिबल वैल्यू आपकी 16 होगी। आई थिंक सो फ्रेंड ये सम आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसका ये, ये वाला फॉर्मूला जो है याद रखना भाई, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ये तो बिल्कुल सिंपल सा सम है। एक आदमी अपनी नौकरी के प्रथम तीन महीनों में दो सौ रुपए की बचत करता है। भाई देखो पहले तीन महीनों में तो दो सौ रुपए की बचत करी, उसके बाद चार सौ, चार सौ का इन, सॉरी, चालीस, चालीस का इंक्रीमेंट हो गया, चालीस रुपये ज्यादा लेता है, पहले चालीस लेता है, ये बीस बीस का इंक्रीमेंट लिखा है भाई, अस्सी होना था यहाँ पे, इन्होंने बीस का इंक्रीमेंट है। तो क्या प्रत्येक महीने में पिछले महीने की अपेक्षा चालीस रुपये ज्यादा बचाता है, प्रारंभ में इतने बचाता है, तो उसमें लगा समय बताइए भाई। देखिए तीन मंथ की तो बचत इसकी ये थी दो सौ, दो सौ, दो सौ, उसके बाद चालीस रुपये ज्यादा बचाता है, यहाँ पे चालीस बचाता है तो यहाँ पे अस्सी होना चाहिए भाई, है ना, अस्सी होना चाहिए ये, क्योंकि चालीस चालीस की बचत ज्यादा होती है ना। तो अब ये टर्म तो रहने दो यहाँ पे ही, बाकी ये 200 और 200 400 परली साइड जाके घटा दो, 1140 में से 400 को आप घटा दो तो आपका 10,640 रह जाएगा। ये याद रखना, ये आपकी जो सीरीज बनी है यहाँ पे, ये आपकी कौन सी सीरीज बनी है, ये आपकी एपी सीरीज बनी है। देखिए 200, 240, 280 है ना ये। तो इसमें फर्स्ट टर्म तो आपकी क्या है, ए है, और कॉमन डिफरेंस आपका 40 है। ए आपका कितना है 200, डी आपका कितना है वो 40 है। आपको फॉर्मूला पता है n by two into two A plus n minus one into D is equal to, ये एस एन का n number of n term का फॉर्मूला है। एन की तो वैल्यू निकालनी है, एन की वैल्यू निकालनी है। N by two two A, A कितना है चार सौ, एन माइनस वन डी कितना चार सौ बराबर ये आ गया भाई। इसको सोल्व कर लीजिए, आपके 19 मंथ जो है फाइनल आंसर आ जाएगा। यहाँ पे एन 19 दे रखा है भाई, ठीक है, क्योंकि सारे का सारा डाटा लिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे भी ऑप्शन नहीं है। एक आदमी अपनी नौकरी के प्रथम 3 महीनों में 200 रुपये बचाता भाई ये तो सेम सम है, देखो हाँ ये हो गया यहाँ पे, है ना, ये, ये 19 मंथ है। अब यहाँ पे जो 2 मंथ इन्होंने ऐड किए हैं, देखो समझना यहाँ पे 21 मंथ गए हैं यहाँ पे इन्होंने। और यहाँ पे ये क्या कहता है, देखो पहले 3 मंथ की बचत यहाँ पे ऑलरेडी लिखी हुई है इन्होंने, ठीक है, 3 मंथ की बचत ये लिखी हुई है, बाकी ये इन्होंने निकाला है भाई। भाई मेरे हिसाब से मेरे को लगता है ये 2 इन्होंने है ना वैसे ही ऐड किया है, क्योंकि 200 और 200 400 तो आपका लिखा पड़ा है ऑलरेडी, लिया है यहाँ पे इन्होंने, ठीक है। देख लेना फिर भी आप भाई, कमेंट कर देना। नेक्स्ट देखिए आप क्या बोलता है, in a geometric progression consisting of positive terms, each term equal to the sum of next two terms, then common ratio of this progression. देखिए बिल्कुल सिंपल सा सम है भाई। देखो क्या कहता है, एक टर्म है, एक जीपी ले लेते हैं, A, A R, A R square, ये 3 टर्म ले लेते हैं किसी जीपी के अंदर। ये कहता है जो पहली टर्म है ना, ये जो नेक्स्ट टू टर्म है इसके सम के इक्वल है भाई बात, ठीक है, A is equal to A R plus A R square. इसको सोल्व करने के लिए यहाँ से तो ए ऑलरेडी है, यहाँ से एक कॉमन ले लीजिए, आर प्लस आर स्क्वायर हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से R square minus R, R square plus R minus one is equal to zero. और यहाँ से फॉर्मूला लगा दीजिए आर निकालने का जो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसको सोल्व करेंगे तो माइनस बी, बी की जगह one minus b plus minus under root d, b square minus minus plus four a c by two, then this one also equal to, यहाँ से आर आपका आ जाएगा under root five minus one by two, ठीक है। टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू से डिवाइड कर दीजिए, ये फोर हो जाएगा। ये पूरे का पूरा ये वैल्यू याद रख लेना, under root five minus one by four, ये वैल्यू होती है आपकी साइन अठारह की, तो टू साइन अठारह आपका जो है यहाँ से फाइनल आंसर आ जाएगा, यानी कि टू साइन अठारह ऑप्शन डी आपका यहाँ से जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। I think so friend two forty one sum आपको बिल्कुल अच्छे से जो है समझ में आ गया होगा। ये थोड़ा सा आपको साइन अठारह की under root five minus one by four value जो है अपने माइंड में सेट रखनी है, अदरवाइज फिर कन्फ्यूजन में आ जाए होंगे। देखिए इस, अ, सम को अगर आपने पहला सम बिल्कुल अच्छे से किया है, क्योंकि मैंने बोला है हर एक सम को अच्छे से करना, ये इंटरलिंक करेंगे आपस में। देखो क्या बोलता है, if arithmetic mean, geometric mean and harmonic mean. Arithmetic mean क्या होता है, वो होता है A plus B by two, A B के बीच में ए है तो। और ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है, वो होता है <clears throat> आपका G square A B, and harmonic mean क्या होता है, two A B over A plus B, ये होता है। ए जी पहले तो अर्थमेटिक मीन, फिर ज्योमेट्रिक मीन, फिर हार्मोनिक मीन। याद रखना अगर मैं जी का स्क्वायर कर दूँ और ए एच की मल्टीप्लाई कर दूँ, यानी कि G square is equal to A H कर दूँ, तो ये जो, अ, जीपी में चला जाएगा। पर जी की वैल्यू क्या है, ए बी, ये वैल्यू रख के देखना, जी स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, ए बी। अगर ए बी हम एक समांतर श्रेणी लें, ए और ए की वैल्यू क्या है, A plus B by two into H की वैल्यू क्या है, two A B by A plus B. अब देखो इससे ये कैंसिल, इससे ये cancel, A B is equal to A B, यानी कि सेटिस्फाई कर गया G square is equal to A H. But बीच वाली टर्म का स्क्वायर और दोनों की गुणा ये क्या होती थी, ये तो आपकी जीपी होती थी। Then ये सीरीज आपकी ज्योमेट्रिक सीरीज होगी, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाता है। ये कितना सिंपल सा सम था, ये इसका सॉल्यूशन भी है यहाँ पे, अगर आप देखना चाहो तो इसको यहाँ से अच्छे से जो है देख लेना, ठीक है। ये आपका जो है जीपी सीरीज है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं, तो बिल्कुल सिंपल सा सम है। थर्ड टर्म फाइंड आउट करनी है, तो एन की जगह आप थ्री लिख दीजिए, तो यहाँ तो minus one three minus seven है ना, थ्री माइनस सेवन चार और माइनस वन ऑलरेडी है, माइनस माइनस प्लस, ठीक है, तो आपका ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। टीजीटी 2019 का समय कई बार बिल्कुल रफ एंड टफ, बिल्कुल इजी सम पूछ लेता है। हरियाणा टीजीटी 2019 में पूछा गया था, तो वही जो पहले बताया था भाई, क्या करना आपने, सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को सब्ट्रैक्ट करके equal to third term minus second term, वो ही लिखा है भाई। देखिए second term minus first term, third term minus second term, तो यहाँ से के की वैल्यू थर्टीन आ गई। बिल्कुल इजी सा सम था, हरियाणा टीजीटी 2019 का सम था भाई। नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। देखिए देखिए ये सम क्या कहता है, एक व्यक्ति एक निश्चित वेतन से शुरू करता है, मान लीजिए एक्स रुपए से स्टार्ट करता है और प्रत्येक वर्ष एक निश्चित वृद्धि प्राप्त करता है, यानी कि वाई रुपए की वृद्धि करता है, और चार वर्ष की सेवा, देखिए पहले वर्ष वाई, दूसरे वर्ष भी वाई की वृद्धि, तीसरे वर्ष भी वाई की और चौथे वर्ष भी वाई, चार वर्षों में कुल वृद्धि चार वाई, फिक्स वेतन एक्स मिलता था तो टोटल पंद्रह सौ रुपये मिले। इसी प्रकार दस वर्षों में तो ये तो x हो जाएगा, फिक्स तो सेम रहेगा, दस वाई बराबर अठारह सौ। यहाँ से x और y की वैल्यू निकाल लीजिए इन्होंने, तो उसकी शुरुआती वेतन कितना था, शुरुआती वेतन कितना था भाई, एक्स रुपये तो फिक्स था, और वृद्धि कितने की हुई है इसकी, वृद्धि हुई है पचास की। जो पचास की वृद्धि हुई है वो नेक्स्ट ईयर से मिलनी स्टार्ट होगी। पहला वेतन तो इनो इस जो पर्सन को है ना तेरह सौ रुपये मिलेगा, उसके बाद वृद्धि होनी स्टार्ट होगी अगले साल, पचास रुपए का बोनस मिलेगा। देखो एक व्यक्ति एक निश्चित मासिक वेतन से शुरू करता है, यानी कि एक्स रुपये से स्टार्ट करता है और प्रतिवर्ष एक निश्चित वृद्धि प्राप्त करता है। यहाँ पे यही लॉजिक है कि भाई जो यह वृद्धि होती है ना, या नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट होगी। यदि चार वर्ष की सेवा में उसका वेतन पंद्रह सौ है, ठीक है, तो यहाँ पे एक हिसाब से देखें तो देखो चार वर्षों में इसको पंद्रह सौ रुपये टोटल मिले, वृद्धि भी तो चार वाई हुई है, पहले वर्ष में भी वृद्धि हुई है। जो पहले वर्ष की वृद्धि है वो तो ऐड होनी ही चाहिए भाई, है ना। साढ़े तेरह सौ जो है आंसर आना चाहिए यहाँ पे, या बारह सौ लिख रखा है इन्होंने, क्या ऑप्शन, ऑप्शन सी तेरह सौ रुपये आंसर लिख रखा है भाई। देखो अगर देखो पहले वर्ष फिक्स तो मिले होंगे, ये वृद्धि भी तो ऐड हुई है, टोटल चार वर्षों का ही तो वेतन है ये, चार वर्षों को तो वेतन है ना ये। Salary and earn fixed increment every year, if the salary was rupees इतनी आफ्टर फोर ईयर, तो तीन एक्स होना था उस हिसाब से, तो इस हिसाब से तो तीन एक्स होना था, क्योंकि दूसरे साल से स्टार्ट की है वृद्धि इन्होंने, है ना।
चलो, एक निश्चित वृद्धि प्राप्त, यदि चार वर्ष की सेवा में तो ये चार वाई तो तभी तो ऐड होंगे ना, अगर पहले वर्ष वाई रुपये की वृद्धि हुई हो, पहले वर्ष की सैलरी एक्स प्लस वाई, दूसरे वर्ष की एक्स प्लस टू वाई है ना, तीसरे वर्ष की, तभी तो चौथे वर्ष की एक्स प्लस फोर वाई आई होगी ना। तो पहले वर्ष जो सैलरी मिली है एक्स प्लस वाई रुपीज ही मिली होगी ना इस, इसको, है ना, जो सैलरी लास्ट में मिली होगी, है ना, तभी तो चार वाई आया है इंक्रीमेंट। या तो ये यहाँ पे क्वेश्चन कर लेता था कि उसका फिक्स वेतन कितना है, फिक्स वेतन जो मिलता है उसको विदाउट इंक्रीमेंट के, ठीक है। तो ये शुरुआती वेतन तो यही होना चाहिए भाई इसका साढ़े तेरह सौ रुपये। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या कहता है, दिए गए वर्ग की भुजाओं के मध्य बिंदु, भाई एक वर्ग है चार सेंटीमीटर भुजा है, देखो ये बड़े वाला, फिर इसके मिड पॉइंट से एक और जो है आपने स्क्वायर फॉर्म किया, फिर ऐसे ही मिड पॉइंट या ऐसे ही यहाँ पे इनफाइनाइट तक चले गए आप, ऐसे बनाते बनाते देखो ऐसे इन्फिनिटी तक चले गए, ऐसे ऐसे, ठीक है, इन्फिनिटी तक चले गए आप। तो ये बताना है कि एरिया क्या होगा सभी का, क्या बताना है, क्षेत्रफल का योग बताना है। तो फॉर्मूला याद रखिएगा, two times area, area of square. तो टू टाइम्स एरिया कितना है, चार, पहले बड़े वाला ही लेना है, चार गुणा चार, चार चौक सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। तो ये आप जो है फॉर्मूला याद रखिएगा, जब भी आपने सम निकालना हो एरिया का, इनफाइनाइट नंबर जब मिड पॉइंट से स्क्वायर के बनने से स्क्वायर बनते हैं मिलने से, देन उनके जो है क्षेत्रफल का जो सम होता है वो होता है आपका टू टाइम्स एरिया ऑफ पहले का जो आपका स्क्वायर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम तो बिल्कुल सिंपल सा, अगर एपी में है देन विच ऑफ द, एक तो मैंने ही बताया था आपको पहले ही term B minus A is equal to C minus B आना चाहिए, यानी कि B minus A is equal to C minus A. अगर बी ये, ये उर्ली साइड आके प्लस का बी हो जाएगा, ये सी प्लस ए हो जाएगा। देखिए बी प्लस ये भी लिखा है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, टू बी हो जाएगा, two B C plus A, तो ये बच गया, ये गलत होगा। ये तो पहले ही आपको बता चुके हैं हम, बिल्कुल सिंपल सा सम था ये। ये कहाँ पूछा गया था ये, ओहो ये तो भाई DSSSB में मैंने देखा है काफ़ी अच्छे लेवल के सम आते हैं कहीं तो बिल्कुल इजी से। Find out the common ratio of GP if the first term of GP is 1 and the sum of third term and fifth term is 90. भाई ए की वैल्यू ये ए है, ये ए आर है, ये आर स्क्वायर है, ये ए आर क्यूब है, ये ए आर फोर है, है ना।
ए की वैल्यू तो वन है, इन्होंने क्या कहा है, sum of third term, third term A, A R, A R square plus and fifth term, ठीक है, फिफ्थ ये हो जाएगी one two three four five, one A, A R, A R square, A R cube, एक दो तीन चार पाँच, ए आर फोर, ये कितना नाइन्टी, बट ए की वैल्यू तो यहाँ से वन है, तो इसलिए यहाँ पे ए दिखाई नहीं दे रहा आपको। अब यहाँ पे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी कैसे, आर स्क्वायर को आप आर पुट कर लीजिए या आर डैश पुट कर लीजिए और कुछ पुट एस पुट कर, एक्स पुट कर लीजिए, ठीक है। तो ये आपकी बन जाएगी आर स्क्वायर का square plus R square minus ninety is equal to zero. तो ये आ जाएगी x square plus x minus ninety बराबर जीरो। तो यहाँ से आप पहले x की वैल्यू निकाल लीजिए। x की वैल्यू क्या आएगी यहाँ से, x की वैल्यू एक तो नाइन आएगी, एक x की वैल्यू आएगी आपकी माइनस टेन, ठीक है। माइनस वाले को निगलेक्ट करते हैं यहाँ से। x किसको मानना था, आर स्क्वायर को मानना था, तो स्क्वायर का परली साइड स्क्वायर रूट थ्री, तो प्लस माइनस रूट थ्री यानी कि plus minus three, option A plus ले रखा हुआ है, हालांकि माइनस भी था बट प्लस यहाँ पे जो है आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। I think so friend 248 सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, बिल्कुल इजी सा था। ये टीजीटी वाले हैं ना, DSSSB वाले अच्छे लेवल के सम भी पूछ लेते हैं बिल्कुल इजी से, ठीक है। Fifth term and seventh term of harmonic progression, so simple भाई। अगर मैं A, A plus D, A plus two D, अगर मैं ये एक ए पी लूँ, अगर मैं इसका रेसिप्रोकल कर दूँ one by A, one by A plus D, one by A plus two D, तो याद रखना ये एच पी में चला जाएगा, एच पी में। अगर इन्होंने क्या कर रखा है, सेवन्थ टर्म दे रखी है किसी एच पी की, सेवन्थ टर्म क्या हो जाएगी one by A plus six D, और वो सेवन टर्म आपकी क्या है वन बाई सेवन है, है ना, sorry fifth term, fifth term four D हो जाएगा। अगर मैं इसको उलट दूं, ये वन बाई नहीं करना है आपने, ये सेवन है, अगर मैं इसको उलट दूं A plus four D is equal to one by seven हो जाए, क्योंकि ये उल्टा है ये सीधा है, है ना। तो यहाँ से ए प्लस फोर डी ये आपकी फिफ्थ टर्म है वन बाई सेवन और ये आपकी सेवन्थ टर्म है वन बाई फिफ्थ। यहाँ से आप, आप देखिए मैथ के स्टूडेंट हैं, आपके रोम रोम में मैथ है, तो ये लीनियर इक्वेशन है, सोल्व कर सकते हैं। ए और डी की वैल्यू आ गई, तो थर्टी फिफ्थ टर्म क्या हो जाएगी A plus thirty four D. A की वैल्यू आपको पता है एक बटा पैंतीस है, डी की वैल्यू पता है, रख, रख दीजिए आंसर वन आपका जो है फाइनल आंसर आ जाएगा। देखिए ये पीजीटी 2020 में पूछा गया था हरियाणा में, बिल्कुल इजी सा सम था, है ना, इतना भी डिफिकल्ट नहीं था भाई, सोचना हो जिसमें, जिसको एचपी का थोड़ा सा भी नॉलेज था वो बच्चा इसको अटेम्प्ट कर सकता था। चलिए ये कौन सा सम था, ये आपका ये 249 था, ठीक है। अब देखिए लास्ट सम देखिए इस सीरीज का, ये सीरीज का लास्ट सम है। A B C are positive real number which are in GP, then the equation, ये आपको इक्वेशन गिवन है एंड ये आपको इक्वेशन गिवन है। ए कॉमन रूट का मतलब है इनमें एक कॉमन रूट है, कोई बात नहीं। अगर ये जीपी ये किसमें है, जीपी में है, तो यहाँ पे B square is equal to A C होगा। अगर ए बी सी आपके, ए बी सी आपके जीपी में है तो यहाँ से बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, अंडर रूट ए सी। अगर यहाँ से बी को उठा लूँ मैं और ये A x square plus two under root A C plus C is equal to zero, तो ये ए सी में ही इक्वेशन आ जाएगी आपकी। देखिए ये ए सी में ही इक्वेशन आ जाएगी, यहाँ से मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से बी की वैल्यू अंडर रूट ए सी, यहाँ पे बी की वैल्यू रख दी अंडर रूट ए सी, ठीक है। बट आपको ये एक अच्छे से ध्यान में आना चाहिए, ये ए एक्स, ए तो खाली है यहाँ पे, अगर मैं इसका स्क्वायर करना चाहूँ तो अंडर रूट लगाना पड़ेगा। ए की दो जमा बी की दो जमा दो ए बी, यो A under root A x plus B under root C is का square is equal to zero, ये इसका होल स्क्वायर का फॉर्मूला, जब आप इसको सोल्व करेंगे ये आ जाएगा। हालाँकि यहाँ पे दोनों तरफ स्क्वायर रूट करेंगे तो ये स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर रूट जीरो ही होता है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू ये आ गई, भाई एक्स की वैल्यू ये आई है, मतलब इस इक्वेशन का एक रूट ये निकल गया। अगर ये रूट इस इक्वेशन का, याद रखना ये आपके पास दो इक्वेशन थी, एक इक्वेशन ये थी, एक इक्वेशन ये थी। अगर इस इक्वेशन का एक रूट निकल गया तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि एक मूल इनका उभयनिष्ठ है, कॉमन है। तो ये वैल्यू एक रूट आया है, ये वैल्यू उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा x की, जहाँ पे x ये दिखा, x ये दिखा, ठीक है, ये रख दिया यहाँ पे, ये रख दिया, ये रख दिया। ये इसकी फाइनल कैलकुलेशन करने के बाद जब हमने देखा तो ये आपका ये आया। हमारे से पूछा क्या था, हमारे से पूछा था कि भाई ये किस चीज में है। अगर ये एपी में होंगे तो आपको ये बात नॉलेज होगी, तो ये बीच वाली टर्म है, इसका two times is equal to D by A plus F by C के इक्वल आना चाहिए, जो कि आपका आ गया है। देन ये टर्म आपकी एपी में। फ्रेंड अगर चैनल आपको पसंद आया है तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो बने रहिए मेरे साथ। चैनल का नाम है Mohan sir lecture zero three. Thanks for watching my channel. Thanks again friend.